थोड़ा सा कंपनी के बैकग्राउंड के बारे में, थोड़ा सा कंपनी के हिस्ट्री को समझ लेते हैं। तो Tulsi Paints की शुरुआत सन उन्नीस सौ सत्तानवे में सीमेंट पेंट एवं डिस्टेम्पर के साथ हुई थी। ये जो फैक्ट्री आप देख रहे हैं ये नांदेड़ महाराष्ट्र में स्थित है। सन 2001 में कंपनी ने जो है प्लास्टिक पेंट एवं ऑयल पेंट बनाना शुरू किया था। सन 2003 में कंपनी ने जो है बेसिस की आधुनिक टेक्नोलॉजी, बेसिस की टेक्नोलॉजी को अपनाया, जो आज भी इंडिया में चार पांच बड़ी कंपनियों को छोड़कर कोई भी कंपनी ने नहीं अपनाया है। सन 2005 में कंपनी ने ये इस तरीके के डिजाइनर पेंट्स जो आपके सामने दिखाई दे रहे हैं ये बनाना शुरू किए। जब कंपनी ने 2005 में ये प्रोडक्ट बनाना शुरू किए तब इंडिया में इस तरीके के प्रोडक्ट कोई भी नहीं बनाता था। तब यह प्रोडक्ट सिर्फ इटली से इंपोर्ट किए जाते थे और इसी कारण कंपनी को सन 2008 में स्पेशल रिकॉग्नाइजेशन अवार्ड केंद्रीय केंद्र सरकार के द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, तब जो हमारे पंतप्रधान थे डॉक्टर मनमोहन सिंह जी, इनके हाथों इस अवार्ड से नवाजा गया। सन 2012 में कंपनी ने कुछ ऐसे प्रोडक्ट बनाना शुरू किए, कंस्ट्रक्शन केमिकल्स जिनको कहते हैं, जो सीमेंट को ताकत देने वाले केमिकल्स इन दिनों कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल होते हैं। इन प्रोडक्ट्स को कंपनी ने 2012 में बनाना शुरू किया। सन 2016 में अलीराजपुर मध्य प्रदेश एवं गुजरात में एक इंडस्ट्री का सेटअप हुआ। सन 2008 में रेत की जो बढ़ती हुई समस्याएं हैं, इन दिनों किसी ने कंस्ट्रक्शन किया होगा तो वो समझ रहे होंगे कि रेत की बड़ी समस्या होती है, तो उनका पर्यायी, उनकी जो पर्यायी व्यवस्था है उस, उसको ध्यान में रखते हुए कंपनी ने कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स बनाए जो रेत को अल्टरनेटिव हो सकते हैं। सन 2019 में समझता हूं कि कंपनी के इतिहास का सबसे बड़ा पड़ाव रहा कि Tulsi Paint जो है वो आरसीएम परिवार का हिस्सा बन गया। सन 2022 में कंपनी ने भीलवाड़ा राजस्थान में एक फैक्ट्री की शुरुआत की और हम बहुत भाग्यशाली हैं कि साउथ से जिन लीडर्स ने इस बिजनेस को शुरू किया वो उसके इनॉग्रेशन पर वहां उपस्थित थे, सी आर एन मूर्ति सर उपस्थित थे, जनार्दन रेड्डी सर उपस्थित थे। और इतना ही नहीं, मुझे ज्यादा खुशी और भी ज्यादा खुशी तब हुई जब रिसेंटली सभी कोर लीडर्स ने उस फैक्ट्री पर विजिट की। और इतना ही नहीं तो सन 2022 में कंपनी को 25 साल पेंट इंडस्ट्री में पूरे हो गए। उन्नीस सौ सत्तानवे की ये शुरुआत, तो पेंट इंडस्ट्री में 25 साल का अनुभव कंपनी का सन 2022 में पूरा हुआ। तो ये एक छोटा सा बैकग्राउंड था कि कंपनी ने कैसे शुरुआत करी और कितना अनुभव कंपनी के पास अलग-अलग प्रोडक्ट के माध्यम से है।